शॉर्ट बॉल पे ये शॉट कौन खेलता है यार? अगर मैं होता ना, बस बॉल को देखता और शानदार।
खुद को एक्सपर्ट समझते हो तो खेलो Playerzpot पर लोएस्ट एंट्री फी में।
इस गेम में फाइनेंशियल रिस्क है और लत लग सकती है। कृपया ज़िम्मेदारी से खेलें और अपनी रिस्क पे खेलें।
Good morning everyone, morning news update के साथ मैं शशांक याग्निक आप सबके सामने हूं और हर बार की तरह अखबारों में जो खबरें आई हैं वो सारी मैं आपको बताऊंगा। खेल से जुड़ी जो भी कुछ खबरें हैं वो आपको मैं बताऊंगा। तो पहले मैं आपको डिस्क्राइब कर देता हूं, छोटे में आपको बता देता हूं कि क्या-क्या खबरें आई हुई हैं आज जिन पर हमारी नज़र रहेगी। devdutt padikkal तीसरी लगातार सेंचुरी उन्होंने बनाई है Vijay Hazare trophy में, इस पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ Rohit Sharma की ICC Test Ranking में बेस्ट जो प्लेस थी, उनका जो सर्वश्रेष्ठ उनकी रैंकिंग थी वो उन्होंने हासिल की है। और इसके अलावा जो खबरें आई हैं, एशिया कप से जुड़ी भी बड़ी खबर है और एशिया कप हो सकता है कि अगली बार भी, इस बार भी मतलब पोस्टपोन्ड हो जाए, तो उससे जुड़ी खबर है। उसके बाद नेथन लायन ने क्या कुछ बोला वो आपने sports tak पर ऑलरेडी देख लिया है, तो वो भी मैं आपको शॉर्ट में बता दूंगा। और बाकी सारी जो तमाम खबरें आई हुई हैं वो भी हम बात कर लेंगे। Pitch को लेकर के भी खबरें आई हुई हैं, आईपीएल को लेकर के भी खबरें आई हुई हैं, तो वो सारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। और मेरे हाथ में कुछ अखबार हैं जिनमें से मैं आपको ये सब खबरें बताऊंगा। तो शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले जो खबर है उसके साथ में devdutt padikkal से शुरुआत करते हैं। तीन लगातार उन्होंने अपने शतक बनाए हैं Vijay Hazare trophy में। कल जो मैच हुआ उनका रेलवेज़ के खिलाफ मैच था कर्नाटका का, जिसमें कर्नाटका की टीम ने 10 विकेट से जीत हासिल कर ली। अब devdutt padikkal की ये जो और ये जो तीन उन्होंने सेंचुरीज बनाई ये नाबाद शतक हैं उनके। तो devdutt padikkal ने ज़बरदस्त बल्लेबाजी दिखाई, अपनी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं वो, और 145 रन की उन्होंने नाबाद पारी खेली और इसके चलते कर्नाटका को 10 विकेट से जीत हासिल हुई है। उसके बाद Rohit Sharma की अगर आप बात करेंगे तो ICC Test Ranking के जो बैट्समैन की जो लिस्ट रहती है उसमें Rohit Sharma को काफ़ी फ़ायदा हुआ है और Rohit Sharma अपने करियर की बेस्ट रैंकिंग आठवें स्थान पर पहुंच गए हैं। अब Rohit Sharma जब से भारत में, ऑस्ट्रेलिया में कुछ खास उनका प्रदर्शन नहीं रहा था, हालांकि भारत को उन्होंने अच्छे स्टार्ट दिए थे, लेकिन जब से भारत में मैचेस हो रहे हैं, इंग्लैंड के साथ में जो मैच हो रहे हैं, दूसरे टेस्ट मैच से Rohit Sharma ने अपनी लय हासिल कर ली है और ज़बरदस्त बल्लेबाजी Rohit Sharma की तरफ से हमें देखने के लिए मिली, जिसमें शतक भी शामिल था और जो Ahmedabad में मैच हुआ उसमें भी Rohit Sharma का अच्छा खासा योगदान था। तो खबर Rohit Sharma की ये थी और इसके चलते Rohit Sharma की कंसिस्टेंसी जो है उसके बाद Rohit Sharma ने आईसीसी टेस्ट जो बैट्समैन की लिस्ट रहती है उसमें आठवां स्थान हासिल कर लिया, जो कि उनके करियर की बेस्ट रैंकिंग है। अगर आप देखेंगे तो अभी तक का जो इससे पहले जो उनका बेस्ट था वो टेंथ पोजीशन थी, जिस पर उन्होंने आए थे वो और बतौर ओपनर वो जब से आए हैं, खेल रहे हैं, तब से वो लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि कुछ मैचेस में उनके बल्ले से उस तरीके से रन नहीं निकले थे, लेकिन उसके बाद अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और फिर वो उसका आप देख रहे हैं कि उसका असर Test Ranking में भी दिखाई दे रहा है। तो ये खबर थी। उसके बाद आईपीएल की खबर मैं आपको बता देता हूँ एक, जिस पे पिछले तीन चार दिन से हम लोग आपको लगातार अपडेट्स दे रहे हैं। पाँच से छः शहरों में मैचेस होंगे, उसको लेकर के खबरें आ रही थी, वो हम आपको लगातार बताते जा रहे थे। और अब छः नाम सामने आ रहे हैं जिस जिन शहरों में ये मैचेस खेले जाएंगे। और अगर मैं आपको एग्जैक्ट अगर नाम बताऊं तो ये जो नाम है इनमें मुंबई का नाम है, बेंगलोर का नाम है, चेन्नई का नाम है, कोलकाता का नाम है और उसके बाद में दिल्ली कैपिटल्स की टीम का जो होम ग्राउंड है दिल्ली, वो भी उसका भी नाम है और साथ साथ Ahmedabad का भी नाम है। तो ये छः नाम सामने निकल करके आए हैं जिसमें मैचेस होने हैं, जिन शहरों में आईपीएल के मैचेस होंगे। और सब मतलब ये अगर छः नाम सामने आए हैं आप देखेंगे तो फिर बाकी की जो टीम्स हैं उनके फिर होम ग्राउंड में मैचेस नहीं होंगे। तो ये कुछ थी जिसमें से Ahmedabad में प्लेऑफ्स की बात सामने आ रही थी कि वहाँ पर प्लेऑफ्स खेले जाएंगे। तो फिर कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो फिर जो आठ टीम है उसमें से पांच टीम्स के ये होम ग्राउंड्स हैं जहां पर मैच उनको खेलने के लिए मिलेगा, मौका उनको मिलेगा। लेकिन बाकी जो तीन टीम्स हैं उनको थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा क्योंकि उनका वो होम ग्राउंड नहीं होगा। और जो टीम्स पिक होती हैं वो अपने होम ग्राउंड्स को देख करके जो प्लेयर्स पिक करे जाते हैं उस पर कौन से प्लेयर्स आपके कारगर साबित हो सकते हैं उसके हिसाब से ही पिक करे जाते हैं प्लेयर्स। तो ऐसे में अब ये जो पांच टीम्स हैं जिसमें से मुंबई का नाम है और बेंगलोर का नाम है, दिल्ली दिल्ली का नाम है, कोलकाता का नाम है, तो ये जो शहर है ये इनकी जो टीम्स हैं उनको फ़ायदा आपको देखने के लिए मिल सकता है। और उसके अलावा प्लेऑफ्स की जो बात है वो Ahmedabad में खेला जाएगा। तो ये खबर थी आईपीएल से जुड़ी हुई जो कि मैंने आपको अभी बताई है। और बाकी तमाम खबरें आपको इसी तरह से आईपीएल से जुड़ी भी sports tak पर लगातार मिलती रहेंगी। उसके बाद जो आप पीसीबी की खबर जो है एक बड़ी खबर है और ये एशिया कप से जुड़ी खबर है। अब एहसान मनी पीसीबी की तरफ से एक स्टेटमेंट आया है और वो स्टेटमेंट ये है कि इस बार भी हो सकता है कि एशिया कप पोस्टपोन्ड हो जाए। पिछले साल कोरोना के चलते एशिया कप नहीं हुआ था, आपको अच्छे से पता है ये बात। और इस साल भी अब उम्मीद ये लगाई जा रही कि ये एशिया कप का जो टूर्नामेंट है पोस्टपोन्ड हो जाए। हालांकि श्रीलंका को ये होस्ट करना है और जून में ये एशिया कप होना है जो कि स्केड्यूल बना हुआ है। लेकिन पीसीबी की तरफ से एहसान मनी ने एक बात को कही है, इस इस बात को उन्होंने कहा है, उन्होंने बोला है कि क्योंकि अगर भारत वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच जाता है तो फिर जो डेट्स क्लैश करेंगी और अगर भारत नहीं खेलेगा एशिया कप में तो फिर एशिया कप का पोस्टपोन होना भी लगभग लगभग तय है, क्योंकि डेट्स क्लैश कर रही हैं। इस वजह से एहसान मनी ने इस बात को बोला है कि अगर भारत वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच जाता है तो फिर जो एशिया कप है वो इस साल भी ना हो करके अगले साल फिर वो होगा या फिर और आगे के लिए भी उसको देखा जा सकता है। तो ये एक बड़ी खबर थी एशिया कप से जुड़ी हुई। अब उसके बाद Pitch को लेकर के देखिए लगातार बातचीत हो रही है और मैच ख़त्म हुआ है, दो एक से भारत सीरीज़ में आगे है, उसके बारे में बातचीत नहीं हो रही है। लेकिन जो पूरा फोकस है सबका, विश्व क्रिकेट का अगर आप बोलें तो वो पिच के ऊपर है। और जो विश्व क्रिकेट है वो दो खेमों में बटा हुआ है। एक खेमा वो है जो कि फेवर कर रहा है मोटेरा की पिच को, Ahmedabad में जो पिच दी गई थी, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो पिच दी गई थी उस पिच को, और दूसरा खेमा है जो कि बोल रहा है कि इस तरह की पिच नहीं दी जानी चाहिए थी। माइकल वॉन लगातार आ, कुछ ना कुछ कमेंट्स कर रहे हैं पिच को लेकर के, आईसीसी को लेकर के उकसाने की भी कोशिश कर रहे हैं वो, लेकिन जो उनको एक तीखा जवाब दिया है वो नेथन लायन ने दिया है और आपने वो कल Sports Tak पर ऑलरेडी देख लिया है। अगर इफ़ इन केस वो आपने नहीं देखा है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। नेथन लायन ने स्पष्ट रूप से जो बात कही है, नेथन लायन ने बोला है क्लियर कट कि भाई जब गेंद, उनको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया दरअसल मैच देखने में। उन्होंने बताया कि देर रात तक मैंने जग करके इस मैच को देखा और मैंने बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया, और स्पिनर्स, क्योंकि वो एक स्पिनर हैं और स्पिनर्स का डोमिनेंस देख करके ऑब्वियसली उनको अच्छा लगा होगा, तो उन्होंने इस बात को बोला है कि हम पूरे विश्व में जाकर के क्रिकेट खेलते हैं, वहाँ पर अगर सीमिंग गेंदबाजी होती है तो फिर सबको वो एकदम अच्छा लगता है, लेकिन अगर स्पिनर्स को मदद मिलती है, स्पिन फ्रेंडली ट्रैक्स रहते हैं, तो फिर पूरी दुनिया रोने लगती है। ये उनके शब्द थे। और फिर उन्होंने साथ साथ ये भी बोला कि Ahmedabad में जिस तरह की पिच दी गई थी उसको देख के मैं तो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुआ और मैं तो सोच रहा हूँ कि जो पिच क्यूरेटर वहाँ पर थे उनको सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के लिए भी बुलाया जाए, यहाँ पर भी वैसी ही पिच उनसे तैयार करवाई जाए। तो एक ये क्लियर स्टेटमेंट नेथन लायन की तरफ से मिला है सभी पिच को लेकर के जो बातें सामने आ रही थी उन लोगों को। अब बात करते हैं जो पिच तैयार की जाएगी Ahmedabad में उसकी। अब देखिए, कल एक खबर आई थी कि बैटिंग फ्रेंडली विकेट दिया जाएगा और वो खबर की जो डिटेल है वो आज वाले अखबार में आई हुई है और मोस्टली सभी अखबारों में आपको ये खबर दिख जाएगी। अब खबर दरअसल ये है कि जो कल बात आई थी सामने कि एक ख़राब पिच आप ऑलरेडी दे चुके हैं, ख़राब पिच इन द सेंस की स्पिन फ्रेंडली पिच आप दे चुके हैं जिस पर अच्छा मैच नहीं हो सका। ख़राब पिच का मतलब वो था उसमें जो लिखा हुआ था। तो एक आप ऐसी पिच दे चुके हैं ऑलरेडी, अगर दूसरी भी ऐसी ही पिच दी जाएगी तो फिर हो सकता है कि इस पर काफ़ी ज़्यादा बातचीत हो और आईसीसी भी हो सकता है कि कुछ एक्शन ले ले, क्योंकि आने वाले समय में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी होस्ट होगा, यहाँ पर होगा और सारी चीज़ें जो रहेंगी फिर हो सकता है कि ग्राउंड को लेकर के कोई भी क्योस क्रिएट हो, तो ऐसा नहीं चाहेंगे, तो इस वजह से बैटिंग फ्रेंडली विकेट दी जाएगी। लेकिन जो अब बात सामने निकल करके आ रही है वो ये आ रही है कि जो पिच है वो बैटिंग फ्रेंडली इसलिए माना जा रहा है क्योंकि आपको पता है Ahmedabad में जो स्टेडियम है उसमें छः, माफ़ कीजिएगा, जो स्क्वायर बना हुआ है उसमें ग्यारह पिचेस हैं। तो जो मैच हुआ था पिछला तीसरा टेस्ट मैच जो हुआ था जो कि पिंक बॉल टेस्ट था, वो ऐसी पिच पर तैयार हुआ था जो कि लाल मिट्टी से पिच तैयार हुई है। अब जो मैच होगा वो छठे नंबर की पिच पर होगा ऐसा बताया जा रहा है और ये पिच जो है वो काली मिट्टी से तैयार की गई है और इस बार भी पिच पर किसी भी तरह की घास नहीं होगी, मतलब तेज़ गेंदबाजों के लिए मदद इस पिच पर भी नहीं होगी ऐसा माना जा रहा है। और फिर क्योंकि गर्मी होगी वहाँ पर और पाँच दिन तक मैच चलेगा तो फिर आपके स्पिनर्स भी प्ले में आएंगे क्योंकि विकेट वहाँ पर टूटेगा सूख करके, तो घास बिल्कुल भी नहीं दी जाएगी। तो शुरुआती में शुरुआत में शुरुआत के कुछ दिन, एक पहले दिन दूसरे दिन आपको बल्लेबाजों के लिए अच्छा विकेट दिखाई देगा। वो अगर जो खबर हमें मिल रही है यहाँ पर कि काले काली मिट्टी वाली पिच है वहाँ पर, तो अगर ऐसा होता है तो फिर बल्लेबाजों के लिए मदद रहेगी शुरुआती कुछ दिन पहले और दूसरे दिन, उसके बाद फिर आपके स्पिनर्स भी प्ले में आएंगे। और क्योंकि काली मिट्टी का जो विकेट रहता है एकदम पाटा विकेट माना जाता है, अगर आप वहाँ पर घास बिल्कुल भी नहीं देते तो फिर वो बल्लेबाजों के लिए फ्रेंडली रहता है। अब अगर आप नॉन क्रिकेटिंग फील्ड की तरफ देखेंगे तो भारत के लिए एक अच्छी खबर है, विनेश फोगट ने गोल्ड मेडल जीता है और 2017 की जो वर्ल्ड चैंपियन थी वेनेसा, उनके खिलाफ ये उन्होंने जीत दर्ज करी है। Ukraine wrestlers and coaches memorial एक टूर्नामेंट था जिसमें उनको ये जीत मिली है। फुटबॉल की तरफ आप देखेंगे तो प्रीमियर लीग से जुड़ी खबर है, आर्सेनल और लेस्टर सिटी के बीच में मैच हुआ था जिसमें आर्सेनल ने तीन एक से मैच को अपने नाम किया। वहीं जो आ, बाकी मैच हुआ, एक और मैच जो था वो हुआ मैनचेस्टर यूनाइटेड और फिर चेल्सी के बीच में, जिसमें एक भी गोल नहीं हो पाया और ये मैच ड्रॉ रहा था। पीएसएल की तरफ आप आएंगे तो आज भी मैच खेला जाएगा साढ़े सात बजे, जिसकी Playerzpot पर आपको अपनी टीम बनानी है। आप बहुत सारे प्राइजेस वहां पर जीत सकते हैं। कल की बात करें अगर तो लाहौर और कराची के बीच में मैच था, इस मैच में लाहौर ने जीत दर्ज करी है और आज जो मैच है वो क्वेटा ग्लैडिएटर्स और इस्लामाबाद के बीच में है। तो आज वाले मैच के लिए भी अपनी टीम आप रेडी कर लीजिएगा, Playerzpot पर जाकर के अपनी टीम बना लीजिएगा। अगर आपने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं करा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। साइन अप बोनस से जुड़ी जो डिटेल्स हैं वो आपकी स्क्रीन पर अभी दिखाई दे रही है। टीम बनाने में कुछ अगर डाउट रहे या कुछ आपको सजेशन लेना हो मुझसे तो मेरा इंस्टा हैंडल याग्निक डॉट शशांक स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, आप वहां पर आकर के मुझसे सजेशन ले सकते हैं, मुझे फॉलो करके आप अपना मैसेज भेज सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। बाकी तमाम खबरों के लिए sports tak को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन की बेल बजा करके रखिए। सारी खबरें आपको स्पोर्ट्स की इसी प्लेटफॉर्म पर मिलेंगी और इसके अलावा मेरा इंस्टा हैंडल याग्निक डॉट शशांक है, वहाँ पर आकर के आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी Update के लिए sports tak को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।